आज के इस वीडियो में इंग्लेंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच विकट के बड़े डिफरेंस है जहां पर फिर से वही 19 तारीक का डेट किसी भी महीने का आया जहां पर ट्रेविस हेट के सामने एक ब्लू जर्सी वाली टीम थी तो उन्होंने उसको जम कर पीटा है 154 की पार तो खेली ही उसके पहले ऑफ स्पिन बॉलिंग करते हुए पहली इनी में दो विकटे भी निकाल करके ले गए थे तो यह तो जादू था फिलहाल ट्रेविस हेट का लेकिन आज के इस मैच में जब सेकेंड टी टी टो वन डे मैच में एक बार फिर से दोनों टीम में आपस म इसमें सबसे पहले इंग्लिस बैटर्स की एकर हम बात करें जो ऑस्ट्रेलियन बॉलर्स को जब फेस करेंगे तो उसमें फिलिप साल्ट अभी तक जो सेजलू डो बेंड वार्ट सुईस पर एक एक बार आउट हो चुके हैं सस्ते में 11 और 18 गेते फेस करके पिछले मैच मे इनको अपने करियर के पहले विगेट की रूप में आउट भी किया इसकी बाद वहाँ पर बात करें विल जैक्स की जुन्हों ने पिछले वाले मैच में बेसिकली फॉर्म में वापसी की हमारे टीम में भी थे जंपा की 9 गेत पर 15 रम बना करके एक बर और ऑफ स्पिन पर 14 करियर में 32 गेत पर 32 रम बना करके तीन बर आउट हो चुके हैं मारनस लबुसेन ने भी पिछले वाले मैच में इनको जब एकदम जम गये थे 49 रम बना चुके तो आते ही आउट कर दिया 5 गेत पर 11 रंदे करके बकि बेंड़केट जिन्होंने आल्मोस्ट सेंचुरी लगा उसमें specifically इन तीन बैटर्स को साफ पता चलता है कि तो leg spin और off spin दोनों ही परिसान करती है लेकिन वहीं पर आगे बढ़े हैं और बाकी के बैटर्स की बात करें जिसमें लियाम लिविंग्स्टन है जो कि जमपा के दूसरी गेत पर आउट हो पिछले वाले मैच में एक रम ब दिक्कत हुई 11 गेत पर 21 रम बना करके एक बर आउट है ट्रेविसेट की आउट हुए तो पिछले मैच में जैसा कि आपने देखा बेहतरी इन पारियां खेली जा रही थी सभी इंग्लिस बैटर्स के द्वारा वो इस्पिन अटेक के आते ही धरासाई हो गये हालांके फिर पिछले मैच में तो कोई इनको आउट करी नहीं पाया जैसा कि आपको मैंने बताया 19 तारीक का दिन जो कि किसी भी महीने का इनके लिए कमाल का होता है अगर आप इनका रिकॉर्ड चेक करेंगे यहीं परकर में होगत कहीं लगा भी दिंगो डेटा आपके सामने कि 19 तारीक सको आपको देखनी चाहिए बाकि स्टीवन स्मित जो कि वैसे भी लेग स्पीन पर परसान होते हैं आदिल रसीत की गेट पर 175 गेट पर 7 बार आउट हो चुके हैं अपने पूरे वंडे करियर में लिविंग्स्टन के आते ही पिछले वाले मैच में आउट हुए लियम पर केवल आठ रम बना करके बार आउट हो चुके हैं आदिल रसीत पर भी चार बार आउट हो चुके तो वैसे भी काफी सारी दिक्कते इनके सामने बनी हुई हैं इसके लावा जो बाकी बैटर्स हैं ऑस्ट्रेलियन उसमें मार्णस लभू से यह भी लग स्पिन के जिसमें सैम करन तो स्कॉर्ड में ही नहीं है और रीश टोपली स्क्वार्ड में उनको खिलाया नहीं गया लेकिन अगर खेलते हैं तो उनका गेम बने गा बाकी ग्लैन मैक्सणल खेल नहीं तेलीजिकर इनकी भी कमजोरी मजबूती जो नप देख सकते हैं इलेक्स कियर जो लेफटम आर्ट्रोडक्स बोलर ने पिछले मैच में इनको आउट गिया, तो प्लेयर्स की वीकनिसेस को समझ लेनी के बाद, जिसमें हमको एक बात तो कम से कम क्लियर समझ में आई, कि एक ऑस्ट्रेलियन जो बैटर्स हैं, वो पार्ट टाइम लेग स्पिन के किलाफ अच्छ पर जब आज के इस मैच पर दोनों टीमें उतरेंगी, आज का मैच खेलें, जहां पर कंडिसन्स थोड़ी सी क्लावडी हो सकती हैं, सुबह के तोरान ज्यादा रहेगी, जैसे मैच के करीब आता जाएगा, टाइमिंग थोड़ी से बादल छटने शुरू हो जाएंगे, ले पर हुआ था, जहां पर आखरी में सिलंका और इंडिया का हुआ था, सिलंका के 2016-4 के स्कोर को इंडियन टीम ने बड़屋 असानी से चेज कर दिया था, विस्ट इंडीज के 311 के स्कोर को अफगानिस्तान ने चेज कर तो 280 बना दिया थे, अफगानिस्तान के 227 के स्कोर को पाकिस्तान ने मुश्किल से चेज किया और स्री लंका के 232 के स्कोर के सामने इंग्लेंड के टीम 212 के स्कोर पर रोग दी गई जहाँ पर सबसे में चीज एक देखनों को मिली इन चारों मैचेस के अंदर कि यहाँ पर स्पिन को 18 तो पेस को 49 विक्ते में ली है स्पिन को पहली इनिमे 9 और सेकेंड इनिमे भी 9 और पेस को पहली इनिमे 2100 इनिमे 18 यानि कि कोई ऐसा मामला बनता हो दिखाई नहीं पड़ता कि spinners किसी particular inning में dominate कर रहे हैं पेसर किसी particular inning में dominate कर रहे हैं पूरी तरह से balance strike जहांपर आप 300 plus का score भी देखेंगे जहांपर आप 277-230 का score भी बनते हुँ दिखाई पड़ेंगे जहांपर आपको दिखाई पड़ेगा कि 232 का score भी सिलंका जैसे team ने defend कर दिया वो team के खिलाफ जो कि वहाँ पर champion बनी थी उसी world cup के अंदर तो ये सारा मामला है कि एक balance wicket को ये दिखाता है power play भी अब चाहाए तो देख सकते हैं जो शुरुआती 10 over का होता है इन चारों ही matches में कभी विक्टे गिरी भी है तो कभी अच्छे run भी बने है तो पूरी तरह से एक balance surface है डिपेंड करेगा कौन सा बैटर कितना बैतर बैटिंग कर पाएगा या बॉलर कितने अच्छी line-o-land पकड़ करके बॉलिंग करेगा और उस समय जब ये match स्टार्ट होगा तो जो pitch की update आएगी कि कौन सी pitch provide करवाई गई है वो देखना काफी जरूरी होगा बाकि पिछले 10 matches का आंकड़ा देखें तो 6 बार पहले batting करने वाले team तीन बार batting second करने वाले team एक बार match यहां पर tie हुआ है तो overall सब कुछ depend करेगा pitch पर बाकि फिलहाल जो पिछले कुछ matches हुए है उसकी basis पर इस pitch को समझने के बाद यह एक balance track देखनों का मिल सकता है यह भी देखना जरूरी होगा कि जो pitch मिल रही है उसका nature किस तरीके का हो सकता है विदर कैसा फिलहाल है तो उसका update तो आपको में टेलिग्राम के चैनल पर पहुंचिए और जब आप यहां पर पहुंचेंगे तो नीचे यहां पर एक join बटन दिखाई पड़ेगा उसको क्लिक करके join करिए और वाटसब चैनल के link को क्लिक करेंगे description या पिन कमेंट से तो वहां से आप पहुंचेंगे वाटसब चैनल पर follow बटन को क्लिक करके join हो जाना है उसके बाद notification का जो bell icon होगा उसको mute से हटा करके on कर लेना है फिलाल हम आचुके है playing 11 के तरफ squad को समरने के लिए जहां पर England की team और Australian team ने दोनोंने काफी सारे प्रयोग की पिछले मैच में और बेसिकलिए अगर आप England का playing लोन देखें जो कि मुझे लगता कि आज केस मैच वही रह सकता है बेन डगेट जोनोंने सांदार पारी के लिए फिलिप सार्ट विल जैक्स हैरी ब्रूग जैमी स्मित और लियम लिविंग्स्टन आये इसकी बाद जेकाब बीथल को भी डेब्यू करने का मौका मिला ब्राइटन कार्स जोफरा आर्चर मैठी पॉट्स और सातिशाथ आदिल रसीद भी खेले जहां पर केवल दो ऐसे बॉलर दिखाई पड़े लिविंग्स्टन जिन्होंने नव ओर किये साति-सात आदिल रसीद जिन्होंने 10 ओर की बाकि सभी को 3-3, 4-4, 5-5 ओर की बॉलिंग कराईगी जिसमें से अगर आप देखे तो जोफरा आर्चर भी थे मैठीव पॉट्स भी दे, ब्राइटन कार्स भी दे, जेकाब बीथल भी थे और यहाँ पर विल जैक्स ने भी 6 ओर की बालिंग पिछले वाले मैच में की थी तो जनरली अगर आप देखेंगे तो इन सभी के बीच में ओर बढ़ते वह दिखाई गया पूरे 7 बॉलरों का यहाँ पर प्रयोग किया गया जिसमें लिविंग्स्टन ने और आदर रसीद ने मिजॉलिटी ओर किये और इसमें भी पावर प्ले के पहले 10 ओर में जोफर आर्चर ने पूरे 4 ओर किये थे मैथ्यू पॉर्ट्स ने पूरे 3 ओर किये थे ब्राटन कार्स ने 2 ओर किये थे विल जैक्स ने 1 ओर डेथ ओर के दोरान लिविंग्स्टन आकर के पहले 2 ओर कर गए थे जब 40 से 50 ओर के बीच के मैच होता है और आदल रसीद सो उम्मीद होगी कि ये भी बॉल करेंगे ब्रा इस टीम ने तो आठ बॉलर्स का यूज किया जिसमें वहाँ पर चार ओर कर गए थे ट्रेविस हेड भी और इन्हों ने भी दो विक्टे ले करके चले गए बाकि कैमरन ग्रीन ने भी ओर किये लेकिन वही है कि जो कोटे की ओर पूरे करतों दिखाई पड़े वह मैथ्यू स इस टीम ने आठ बॉलर्स का यूज किये जिसमें से एलेक्स कहरी स्टीवन इसमें तो मिचल मार्स ही बचे थे जिन्हों ने बॉलिंग किया नहीं वरना सभी ने बॉलिंग कर दी बाकि इनका बेंच भी आप देख सकते हैं लंबा चोड़ा है बड़े-बड़े प्लेयर्स प्लेयर का रोल देख लने के बाद हम आचुके हैं आकडों के तरफ जहां से समझना सुरू करेंगे कि कौनसे प्लेयर हमारे टीम में एक्चूली आएंगे जिसमें एक चीज़ तो यहां पर इंगलेंड के प्लेयर हैं इनका recent form यहाँ पर है जिसमें पिछले मैच की performance में आपने देखा ही कि बंडगेट ने 95 बनाए, 17 बनाए, फिलिप सार्ट ने, विल जैक्स ने 62 रम बनाए, हाला कि विकेट मिला नहीं, हैरी ब्रूक ने 49 बनाए, 23 बनाए, जेमी स्मित ने, लिविंग्स्टन ने 13 रम बनाए एक विकेट भी लिया, यहाँ पर जो जैकब बीथाल है, 35 रंगी पारी खेली और एक विकेट लिया, ब्राइटन कार्स को विकेट नहीं मिला, विकेट वहाँ पर नहीं मिला, जोफरा आर्चर को, अदल रसीद को भी विकेट नहीं मिला, मैथ्यू पॉट्स को एक विकेट नहीं आला कि उसके पहले बड़े अच्छे फॉर्म में थे बाकि ओली स्टोन जॉन टर्नर जबर्जस फॉर्म में है यह तो दिखाई पड़ता ही है जॉर्टन कॉक्स भी टी टॉंटी सीर्ज में कुछ खास तो नहीं कर पायते हैं आला कि उसके पहले ठीक ठाक बैटिंग फ दूं तो यह पहली इनिंग में जब बैटिंग करते हैं वोडियाई करियर के अंदर अभी तक इनोंने जितना भी क्रिकेट खेला है 54 के एवरेज से पहली इनिंग में रन बनाया है सेकंड इनिंग में केवल 17 है वहीं पर अब बात करें फिलिप साल्ट का तो पहली इनिंग बालिंग भी करते हैं तो पहली इनिंग के बालिंग में 54 गेदर लगाते हैं एक विकट निकालने में बालिंग में 32 गेदर तो यह चीज़ समझ में आती ही कि कहां पर बैटर और बालर कुरुप में भी यूच्फुल है और उसी तरह से हैरी बुरूप का देखें तो यह से जोफरा अर्चर एक ऐसे बॉलर है पहले इनिंग में 32 गेदर लगा रहे हैं एक विकट निकालने में वन डे करियर में लेकिन बात आती है फिक लेने में तो जोफरा अर्चर भले पिछले में पर नहीं चले लेकिन इसके पहले बड़े अच्छा फ्वाम में रहे भी थे औ इनको आप वैसे भी मिस नहीं कर सकते है ठीक उसी तरह से बाकी बॉलर्स का भी स्ट्राइक आप देखकर के या बैटिंग बैटर्स का बैटिंग एवरेस देखकर करें समझ सकते हैं कि कौन किस इनिंग के लिए बहतर आप्शन रहा है पूरे करियर के अंदर और उससे समझ करना चाहेंगे करना भी नहीं चाहिए चूंकि और फिलिप सार्ट का उसमें वह भी तब क्योंकि बहुत अच्छे फॉर्म में तो नहीं है लेकिन विगट कीपिंग सक्षन में देखेंगे तो इनके अलावा एलेक्स कह रही है जैमी स्मीथ है जो पिछले मैच में खेले थ लेकिन इनके अलावा अगर आप देखेंगे तो एक प्लेयर है Harry Brook नाम का एक प्लेयर यहां पर आपको दिखाई पड़ेंगे जैकब बीथल जिनके बीच में confusion है लोग आधार आधे आधे लोग इन दोनों को ले करके जाएंगे जो कि बहुत ही अच्छी यूडिलिटी दो यह तो सांदार फॉर्म में है लिए जा सकने वाले नाम है लेकिन उसमें रीश्टोपली जैसा कि आपको मनें बताया अल्रेड़ी पीछे जो आप मैं प्लेयर की विकनिसे बता रहा था कि लेफ्टा मीनें फास बॉलिंग एक ऐसी अटैक है जो कि डेफिनिटली ऑस्टेलि तो तीन मैच में किवल चमवन रन है लेकिन एक मैच पंचान बरन हो गए बेन डगेट के पिछले ही मैच में उसी मैच का स्कोर आपको विल जैक्स हैरी ब्रूक और जैमी समित हो साथ ही साथ यहाँ पर जैकब बीथल का भी दिखाई पड़ेगा लिए लिए ने दो मैच प पिछले वाले मैच में मैथ्यू पॉट्स ने 27 मैच में 47 विगेट ले चुके हैं आदिल रसी जो कि पिछले मैच में नहीं चले लेकिन बहतरीन आंकने हैं तो डेफिनिटली इनके उपर आप बिलकुल भरोसा कर सकते हैं किसी भी इनिंग की बॉलिंग हो पहली इनिंग या लिया था एक मैच पर सेकेंड इनिंग में बॉलिंग किया है वहाँ पर इनको विगेट नहीं मिला था तो कहां के लिए बहतर आप्सन होंगे वह तो ओली स्टोर के हिसाब से आपको समझ में आ गया जोफरा आर्चर और आदिल रसीद एक सांदार आप्सन होंगे ये भी आ यहां पर एक मैच पर तेरा विक्ते हैं रीष टोपली यहां पर भी एक मैच पर विगेट लेस हैं तो आंकडों पर जाए तो रीष टोपली कुछ खास आप्सन बंते नहीं लेकिन जैसा कि आपको मैंने पीछे विकनेस में समझाया था कि यह एक अच्छे आप्सन रहेंग तो वो और रीश टोपली बेक रिस्की आप्सन रहेंगे बाकी बैटर्स को और आल राउंडर्स को तो आपने देख लिया इंग्लैंड के तरफ से ठीक उसी तरह से औस्ट्रेलिया के तरफ से भी सभी खिलाड़ों के बारे में देखें तो यहां तो आपके सामने करियर का पूरा डेटा है इनिंग के बेसिस पर जिसमें आउस्ट्रेलियन प्लियर जनरली दोनों ही इनिंग्स में सांदार रहते हैं इसमें एक दो प्लेयरों को अगर आप छोड़ दें जिसमें से जोर सोजय लूडे कैसे प्लेयर हैं जो कि काफी अच्छे फॉर्म में हैं पिछले पांच मज़े पांच युक्ते हैं वंडे करियर में पहली इनिंगी बॉलिंग में हाद 40 वी गेट पर एक विकेट लेते हैं नहीं जब बात आती है सिकेंड इनिंग की तो वहां पर और खर्तरनाग हो जाते हैं 28 गेट लगाते हैं एक विकेट निकालने में ठीक उसी तरह से बाकी बैटर्स और बॉलर्स के सा और अगर आपको मेरा पिछला वीडियो याद हो तो मैंने उनको कैप्टन भी सजेस्ट किया था आपको इसके बाद नहां पर आता है एलेक्स कहरी दस नम बनाया एक विकेट लिया मैथ्यो स्वाट ने बाकी में बॉलर्स को उतनी विकेट मिली नहीं बाकी ये प्लेयर तो मारनसलब हुसेन और साथी साथ एडम जंपा ये पाच प्लेयर तो पके हैं सभी के टीम में जो आपके अपोरेंट्स लेकर के आएंगे लेकिन इसके साथ साथ एक और जो चीज देखनी है जो बाकी नाम है जैसे सीन एबॉर्ट जो की डेफिनिट्ली पहली इनिंग की बॉ भग इनको इग्नोर कर रहे हैं लेकिन वो कैसे ऑपसर बन सकते हैं या नहीं कुछ ग्रेंड लिक में आपके टीम में आ सकते हैं या स्मॉल लिक में उनके पर अप्रेस के ले सकते हैं या उसको देखने के लगर अगर हैड-to-eight का डेटा देखेंगे तो मिचल मार्स सांदा है 19 मज़े 574 रन 35 का एवरेज और 19 विक्ते लेकिन फिलाल जैसे कि आपने देखा कि इस सीरीज में नहीं चल रहे हैं लेकिन यहीं पर एक कैच आता है क्या कि इनके 35 के जो एवरेज हैं इंग्लेंड के खिलाफ वड़ने क्रिकेट में खेलते हुए उसमें पहली इनिंग में 49 का एवरेज है, सेकेंड इनिग में 17 जो की पिछले मैच में एक तरह से अब देखें तो वहीं सही हुसाबित हुआ कि इनिंग की बैटिंग रही वहाँ पर नहीं चले हो सकता है पहली इनिंग की बैटिंग आजा जा जा तो कमाल के आप्शन हो मेरा भी प्रेडिक्शन वही यहाँ पहले इनिंग की रहेगा, यह मेरी टीम में में पक्का रहेंगे, बाकि Travis Hedde जो होंगे, वो 2-nd inning की बैटिंग में पक्का रहेंगे, हलाकि जैसे उनकी परफॉमेंस है, चुखि वो बॉलिंग भी कर रहे हैं, तो दोनों ही इनिंग्स की बालिंग में हमारी टीम में ब इसके पहले आठ मैचे 51 का एवर्ज है 307 रन है तो सांदार परफॉर्मेंस इन सभी की रही है एलेक्स कैरी के नंबर्स भी काफी अच्छे है मैथ्यू सौर्ड और साथी साथ एरन हार्डी का तो पहला ही मैस था जो पिछला वाला हुआ जिसमें सी ने बॉर्ट के दो मैच प बारे में जिनका करियर आपने देखा वंडे में कि सेकेंड इनिंग में ज्यादा काम्याब होते हैं सेविलरली आप इंग्लैंड के खिलाफ भी देखेंगे तो 31 का स्ट्राइक है केवल सेकेंड इनिंग में पहली 51 का है तो वहां पर एक काफी सांदार ऑप्सन है बाकि जो मैक्सवल 85 रन और एक विकेट एक-एक मैस दोनों के जोगी सांदार रहे हैं बाकि प्लेयर नहां पर खेले नहीं लेकिंगे जो भी पीछे का डेटा आपको दोनों ही टीमों के तरफ से हर एक प्लेयर का मिला पिछ का जो सारा इनालेसिस हमने किया और इंटर प्रडेशन प दिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट पर मिल जाएगा तो पूरा वीडियो देखिए दोनों ही चैनल्स को जाकर के जोइन कर लिए काफी जरूरी है यह टीम बना करके सेव कर लिए बाकि वीडियो सुरू से अंतर पूरा जरूर देखिएगा यही एक आपके लिए जरूरी चीज है फिलाल इसको यहां पर करने के अतम चलते हैं मस्कार